हेलो दोस्तों, welcome to cook with Priyanka. आज हम बनाने वाले हैं छोले की सब्ज़ी। बहुत ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं करेंगे, बहुत सिंपल एंड क्विक सी सब्ज़ी बनाएँगे आज। तो हमने छोले रात भर भिगो के रख दिए थे, उसके बाद हमने इसमें चार सीटी लगाई और अब हमारे छोले बिल्कुल पक चुके हैं। अब हम सब्ज़ी बनाने की तैयारी करेंगे। इसके लिए हम एक प्याज लेंगे, उसको रफली चॉप कर लेंगे, दो टमाटर लेंगे, उनको रफली चॉप कर लेंगे, लहसुन की कलियाँ लेंगे दस से बारह और दो हरी मिर्च। इनको हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे। हम मैंने यहाँ पे ऑलिव ऑयल लिया हुआ है, आप चाहें तो घी ले सकते हैं। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, अब हम इसमें डालेंगे जीरा और जीरा अच्छे से भुनने के बाद हम इसमें हमारे सारे वेजिटेबल डाल देंगे, प्याज डाल देंगे, लहसुन डाल देंगे और हरी मिर्च डाल के इनको अच्छे से फ्राई करके पकाएँगे थोड़ी देर के लिए। सरसों का तेल या रिफाइंड जो आप आपको सही लगे वो ले सकते हैं। हमें यहाँ पे इनको फ्राई करना है दो से तीन मिनट के लिए, हम इसे ढककर फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हमें इन्हें खोल के टमाटरों को भी साथ में फ्राई कर लेना है। मसाले हम अभी नहीं डालेंगे इसमें, इन्हें हम अच्छे से सॉफ्ट करके इनका हमें पेस्ट बनाना है। तो उसके लिए इन्हें भी हम दो मिनट ढक के पकाएँगे टमाटर के साथ में। टमाटर हमारे यहाँ पक गए हैं, अब इसमें हम आधा चम्मच नमक डाल देंगे। थोड़ा नमक हमने छोले भिगोते टाइम भी डाला था, तो इसलिए उसी हिसाब से आपको अभी डालना है नमक। कम ज़्यादा अपने हिसाब से नमक का देखें। ये हम इनको थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इसका पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनाते ही फिर हम अपना बाकी काम स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पर हम ले लेंगे एक कड़ी पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा छोटा सा, एक इलायची, दो लौंग, दो कढ़ाई ले लेंगे।
एक काली मिर्च।
उसमें फिर से थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल गर्म होते ही जीरा डाल देंगे। जीरा डालने के बाद हम यहाँ पर डालेंगे एक कड़ी पत्ता, उसके बाद इलायची, काली मिर्च, लौंग और दालचीनी। इनको हमें बिल्कुल जलाना नहीं है, बहुत कम कम सा रोस्ट करना है। उसके बाद हम अपना जो पेस्ट बनाया है हम वो इसमें डाल देंगे। मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा खड़े मसाले यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि उसकी वजह से फिर बहुत ज़्यादा मसालेदार सब्ज़ी बनती है। मुझे कम मसालेदार सब्ज़ी पसंद है। यहाँ मैं हींग डाल दूँगी। हींग से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है सब्ज़ी में, तो आप इसे ज़रूर डालें सब्ज़ी में। और अब इन्हें थोड़ा थोड़ा सा पका के अब हम इसमें पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट को अच्छे से मिला लेना है। यहाँ पे अच्छा सा एक वो फ्लेवर आ जाएगा सब्ज़ी में। मैं पहले मसाले कभी भी इसलिए नहीं डालती हूँ ताकि वो ओवर कुक ना हो जाएँ, इसलिए हम इसलिए हम सब्ज़ी में अब मसाले डालेंगे। इस टाइम पे सब्ज़ी अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया, पिसा हुआ धनिया। इसके बाद हम देगी मिर्च भी डालेंगे, आधा चम्मच देगी मिर्च डाल देंगे इसमें, उससे बहुत अच्छा कलर आएगा सब्ज़ी में, तो वो आप ज़रूर ज़रूर डालें। इसके बाद हम एक चम्मच इसमें चना मसाला डाल देंगे। अगर आपके पास चना मसाला नहीं है तो आप तो आप किचन किंग मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स करके पाँच मिनट के लिए ढक देंगे, इन्हें पकने देंगे अच्छे से। सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा कलर आया है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें अपने छोले डालेंगे। छोले हमारे बिल्कुल पक चुके थे, अब हम छोले डाल देंगे इसमें। छोले डालने के बाद हम इसे पाँच मिनट और ढककर पकाएंगे। सब्ज़ी को हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, नहीं तो सिर्फ पानी पानी का टेस्ट आता है, इसलिए हमें इसमें बहुत एक्स्ट्रा पानी ऊपर से डालने की ज़रूरत नहीं है। जितना आपकी प्यूरी में है और जितना आपके कुकर में है वो सफिशेंट रहेगा, और बाकी आप अपने अकॉर्डिंग देख लें। ये हमारी सब्ज़ी अच्छे से कुक हो चुकी है, सारे मसाले एक दूसरे से अच्छे से मिल गए हैं, छोले में अच्छा फ्लेवर आ रहा होगा। अब हम इसमें लास्ट में डालेंगे नमक, क्योंकि मैं थोड़ा सा सब्ज़ी में ज़्यादा नमक खाती हूँ और मैं टेस्ट करके देख लेती हूँ, अगर नमक कम ज़्यादा है तो उसी के अकॉर्डिंग सब्ज़ी में मैं डाल लेती हूँ। अब यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, उससे इसका स्वाद और ही अच्छा आ जाएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लें। अब सब्ज़ी में से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। आप कसूरी मेथी ज़रूर डालें सब्ज़ी में जब भी आप छोले की सब्ज़ी बनाएं। और मैं अब इसमें डालूँगी गरम मसाला, एक चम्मच गरम मसाला डाल दिया है मैंने, और फ्रेश धनिया हम इसमें डाल देंगे और उसे ढक के रख देंगे। अब हम बस इसको ढक के एक दो मिनट ही पकाएंगे, बाकी हमारी सब्ज़ी तैयार है बिल्कुल। इसे अच्छे से सर्व करें। आप चाहे तो इसको पराठे के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, चावल के साथ खाएं। मैं इसको चावल के साथ खाना पसंद करती हूँ, तो मैंने इसके साथ जीरा राइस बनाया है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.